गुड मॉर्निंग बच्चों, भारतीय मूर्तिकला में मौर्य काल के पश्चात अब मैं आपको Sanchi Stupa पढ़ाने जा रही हूँ। मौर्य काल के पश्चात शुंग काल आया। मौर्य शासनकाल के अंतिम शासक बृहदत्त के समय शासन में बहुत अधिक अनियमितताएँ उत्पन्न हो गई थी। सैनिक बल में फूट पड़ गई थी। सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने बृहदत्त को मारकर समस्त मध्य भारत पर अपना शासन स्थापित कर लिया। उसका वंश शुंग वंश के नाम से प्रसिद्ध हुआ और इसी समय सातवाहन वंश का भी आरंभ हो चुका था। इसका पराक्रमी शासक खारवेल हुआ, जो पुष्यमित्र शुंग का ही समकालीन था। इसने आगे चलकर पुष्यमित्र को भी परास्त कर दिया और समस्त उत्तर भारत पर अपनी विजय स्थापित कर ली। इन युग में बौद्ध, जैन तथा ब्राह्मण तीनों धर्मों से संबंधित कलाकृतियों की रचना हुई। स्तूप निर्माण के साथ साथ मंदिरों व गुफाओं में नवीन कलाकृतियों की रचना हुई। शुंग राजाओं ने बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु स्तूप व गुहाओं का निर्माण बराबर चालू रखा। इस समय के प्रसिद्ध मूर्ति कला के नमूनों में सांची व भरहुत के विशाल स्तूप आते हैं। आज हम सांची के स्तूप के बारे में जानने का प्रयास करेंगे, सांची के स्तूप का अध्ययन करेंगे। शुंगकाल मूर्ति कला के प्रधान नमूने सांची के अशोककालीन विशाल स्तूप के चारों ओर की प्रदक्षिणा की दोहरी वेदिका और चारों दिशाओं के अलंकृत तोरण द्वार में हमें मिलते हैं। सांची का स्तूप भोपाल राज्य में स्थित है। लगभग 250 फीट ऊंची पहाड़ी पर तीन स्तूप बने हुए हैं, जिनमें से बीच वाले सबसे बड़े अंडाकार स्तूप और उसके तोरण द्वारों की कला ही संसार में प्रसिद्ध है। यही जो मेन स्तूप है जो सांची का माना जाता है। अशोक के काल में यह स्तूप केवल ईंटों का बना हुआ था और उसके पश्चात लगभग उपेक्षित हालत में ही पड़ा रहा, परंतु शुंग वंश के राजाओं ने इसके चारों ओर पत्थर की दोहरी वेदिका बनवा दी।
और सातवाहनों ने इसके चारों दिशाओं में तोरण द्वार बनवा दिए। ये चारों तोरण द्वार बनावट में एक समान है, परंतु उन पर आकी गई शिल्प कृतियाँ, यानी उन पे जो उकेरी गई शिल्प आकृतियाँ हैं, वे सब भिन्न भिन्न प्रकार की हैं। इस स्तूप की परिधि लगभग 36 मीटर है और ऊंचाई लगभग 16 मीटर है। चारों दिशाओं में स्थित तोरण द्वार 34 फुट ऊँचे हैं। इनमें नीचे की ओर चौपहल खंबे हैं जो 14 फुट ऊँचे हैं, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। खंभों के ऊपर तिहरी बडेरियाँ हैं। तीन बडेरियाँ आपको चित्र में दिखाई दे रही होंगी। तिहरी बडेरियाँ हैं जो बीच में से हल्की सी घुमावदार हैं, यानी कमानीदार हैं, तथा उनका थोड़ा हिस्सा बाहर की ओर मुड़ा हुआ है। इन बडेरियों को सिंह, हाथी, बोने आदि अपने ऊपर लादे दिखाए गए हैं। सांची के शिल्प की शैली। तोरणों पर भगवान बुद्ध के जीवन संबंधी दृश्यों तथा उनके पूर्व जन्मों के दृश्यों का अंकन हमें देखने को मिलता है, जो अर्धचित्र तथा उभरी हुई प्रतिमाओं के रूप में उपस्थित हैं। अर्धचित्रों में अत्यंत बारीकी व सफाई है। यद्यपि शिल्प को देखने से यह समझ में आ जाता है कि शिल्पी ने पाषाण का यह माध्यम कुछ समय पहले ही अपनाया है, क्योंकि सांची की शैली कुछ चिपटे व सपाट तौर की है तथा खुदाई ऐसी कि इन्हें मूर्तियों के स्थान पर अर्धचित्र कहना अधिक उपयुक्त होगा। यह मूर्तियों के स्थान पर अर्धचित्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये चारों तरफ से कोर कर नहीं बनाई गई है, बल्कि जो भित्ति है उसमें जो ऊपर का हिस्सा है वहाँ पर उभार करके मूर्ति का या अलंकरण का रूप दे दिया गया। आगे हम विशेषकर खजुराहो के मंदिरों में, कोणार्क के मंदिरों में इसी प्रकार की आकृतियाँ देखने को हमें मिलेंगी। ये एक तरीके से आप मान लीजिए कि ये एक प्रारंभ काल था कि इस तरह से भित्ति पर कोर कर मूर्तियाँ बनाई जाने जान, जाने लगी थी। उसके परिणाम में भी सर्वत्र कमी ही झलकती है। सांची का शिल्पी एक ही अर्धचित्र में सभी घटनाओं का समावेश कर देना चाहता था। मतलब वो एक ही पैनल के अंदर बहुत सारी स्टोरीज को बना देना चाहता था, जिससे कि वो अपनी बात को पूर्णतया समझा सके। वास्तव में सांची की यह कला लोक कला के समान है, जिसका अंकन पाषाण पर किया गया है।
श्री राय कृष्ण दास जी के अनुसार इनकी खुदाई का आदर्श लकड़ी या हाथी दांत की नक्काशी जान पड़ता है। इनमें से दक्षिण वाल, तोरण वाले भाग पर एक लेख भी अंकित है कि वह विदिशा नगरी नगरी के हाथी दांत पर नक्काशी करने वाले कारीगर के द्वारा खोदा गया है। या ये भी हो सकता है कि ये जो कारीगर थे, ये हाथी दांत पे काम करने के लिए के अभ्यस्त थे। फिर जब इन्हें पाषाण पर बनाना पड़ा तो इनको थोड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ा। सांची के तोरणों में भगवान बुद्ध के जन्म जन्मांतरों की घटनाओं को अंकित किया गया है, परंतु बुद्ध की मूर्ति का अंकन कहीं भी नहीं किया गया। बुद्ध के स्थान पर उनके प्रतीकों को अंकित किया गया है। कलाकार को जहाँ बुद्ध की मूर्ति आंकनी थी, वहीं उनका प्रतीक चिन्ह बना दिया है। प्रतीक के रूप में स्तूप, चरण, चिन्ह, कमल, पुष्प, छत्र व बोधिसत्व आदि का अंकन किया गया है। इसी में स्तंभ का निर्माण भी सांकेतिक रूप में किया गया है। सांची की मूर्ति कला में आकृतियों की बहुत अधिक भीड़ भाड़ है तथा स्पेस की कमी झलकती है। वह मॉडलिंग में आधा ही उभार दिया गया है। सांची में विषय वस्तु की दृष्टि से अधिकांशतः जातक कथाओं का अंकन मिलता है। एक मूर्ति का, जैसे कि हमने कभी अजंता में भी पढ़ा था कि चित्रकार एक ही जातक कथा का अंकन करने के लिए बहुत सारे पैनल्स को यूज़ करता है। तो यहाँ पर भी चूँकि स्पेस कम थी, लेकिन एक जातक कथा को चित्रित करने में बहुत सारी आकृतियों को उसे समावेश करना पड़ा, इसीलिए शायद यहाँ आकृतियों की भीड़ भाड़ दिखाई देती है। इसके अतिरिक्त पारिवारिक दृश्य, युद्ध के दृश्य, प्रेमी युगल, संन्यासी, पशु पक्षी, पूजा के दृश्य व अलंकरण आदि भी बहुतायत में पाए जाते हैं। साथ ही बानर, किन्नर, यक्ष, यक्षिणी, वृक्षिका, सिंह, हाथी, नृत्य के दृश्य, जलपान के दृश्य आदि भी बनाए गए हैं। दोहरी बेस्टनी पर जो बड़ी भारी व ऊँची है, स्थान स्थान पर अलंकरण, गज लक्ष्मी, कमल कलश व खिले व अधखिले कमल आदि बने हुए हैं। जगह जगह पर गोमुद्रिका बेलें बनाई गई हैं, परंतु कहीं पर भी बुद्ध की मूर्ति नहीं बनाई गई। तोरणों पर भी अनेक उभरी हुई प्रतिमाएँ हमें देखने को मिलती हैं। दक्षिण दिशा के तोरण पर कमल, के बीच में लक्ष्मी, सम्राट अशोक की राम ग्राम यात्रा, अनेक अन्य जातक कथाएँ तथा भगवान बुद्ध के प्रतीकों की उपासना आदि के दृश्य हमें देखने को मिलते हैं। उत्तर दिशा के तोरण पर भी अनेक जातक कथाएँ अंकित है, जैसे वैसंतर जातक, ऋषि श्रृंग जातक, मार का आक्रमण, छह दंत जातक व जेतवन दादी दान आदि की कथाएँ उपलब्ध हैं। कहीं पर बुद्ध के परिनिर्वाण का दृश्य भी है। एक स्थान पर बंदरों को भगवान बुद्ध के प्रतीक बोधि वृक्ष की पूजा करने के लिए जाते हुए दिखाया गया है। वैसंतर जातक के दृश्य में राजा अपने पुत्र का हाथ पकड़े हुए जा रहा है। रानी की गोद में उनकी पुत्री है। रास्ते में गाँव के लोग उनका अभिवादन कर रहे हैं। वे हाथ जोड़े हुए खड़े हैं। उनके वस्त्र और पगडंडियाँ, पगड़ियाँ सादा हैं। उनके शरीर पर आभूषण भी नहीं है। किसान स्त्रियाँ अपने बच्चों को, को लिए झोपड़ियों के बाहर बैठी है और किसान अपने खेतों की ओर जा रहे हैं। यह लोक जीवन से संबंधित जीता जागता उदाहरण है। वैसंतर जातक के ही एक अन्य अर्धचित्र में नगर के भवन दिखाई दे रहे हैं। उनके झरोखों में स्त्री व पुरुष बैठे हुए हैं। इस दृश्य से नगर के भवनों के स्थापत्य का अच्छा ज्ञान हमें मिल जाता है। उस समय तीन चार मंजिलों तक मकान बनाए जाते थे। नगर के चारों ओर खाई खोद दी जाती थी। जब शत्रु सेना उस पर आक्रमण करती थी तो उस पर पानी भर दिया जाता था। पश्चिमी तोरण पर हाथियों द्वारा वृक्ष पूजा के दृश्य, अस्थियों के लिए युद्ध व महाकपि जातक जातक आदि कथाएँ उत्कीर्ण हैं। भगवान बुद्ध की अस्थियों के लिए युद्ध के दृश्य में राजा लोग अपने हाथी और घोड़े सजाकर युद्ध करने जा रहे हैं। एक और नगर का दृश्य आंका गया है। अब मैं इससे सांची के बारे में, इससे आगे का मैं अगले वीडियो में आपको बताऊँगी। धन्यवाद।